Hello students, preparation circle channel पर आप सभी का स्वागत है। आज हम एनसीईआरटी क्लास इलेवेंथ की poem Father to Son written by Elizabeth Jennings को पढ़ेंगे और इसको समझेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले हम इसको अबाउट the poem पढ़ते हैं। ये पोएम जो है एक ऑटोबायोग्राफी है। इसमें जो है जो लेखक है वो डिफरेंस बताता है खुद के और उसके बच्चे के बीच में। वे जो है एक दूसरे को समझ नहीं पाते हैं, उनके वैल्यूज़ अलग हैं, क्योंकि उनमें जो है बहुत बड़ा एक जनरेशन गैप है। तो उसी विषय में ये पोएम लिखी गई है। तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। I do not understand this child though we have lived together now in the same house for years. तो लेखक कहते हैं कि यद्यपि हम दोनों एक ही घर में सालों से इकट्ठे रह रहे हैं, मैं इस बच्चे को नहीं समझ सका। तो कह रहे हैं कि हम दोनों यद्यपि इस घर में सालों से रह रहे हैं, फिर भी मैं इस बच्चे को नहीं समझ सका। I know nothing of him, so try to build up a relationship from how he was when small, yet have I killed. वो कहते हैं कि मैं उसके विषय में कुछ नहीं जानता, इसलिए मैं उसके साथ अपना संबंध उसी आधार पर बनाने का प्रयत्न करूंगा जैसा कि वह तब था जब वह छोटा था। The seed I spent or sown it were, the land is his and none of mine. We speak like strangers, there is, there is no sign of understanding in the air. This child is built to my design, yet what he loves I cannot share. क्या मेरा बीज अर्थात उसकी शिक्षा दीक्षा सब बेकार है, बेकार गई, व्यर्थ गई। ये पृथ्वी उसकी थी, मेरी नहीं। हम अनजाने लोगों की तरह बातें करते हैं। हम दोनों के बीच कोई मेल मिलाप का वार्तालाप नहीं है, कोई बातचीत नहीं है। इस बच्चे को मैंने अपने ढंग से पाला है। जो चीज़ें उसे अच्छी लगती हैं वे मुझे अच्छी नहीं लगती। Silence surrounds us. I would have him prodigal returning to his father's house, the house, the home he knew, rather than see him make and move his world. I would forgive him too, shaping from sorrow a new love. हम खामोश, हम खामोशी में रहे। मैं चाहता हूँ कि वह अपव्ययी पुत्र की भांति घर लौट आए, उस घर में जैसे उसे पता है, ना कि अपने ढंग से अपनी दुनिया में रहे। मैं उसे माफ़ भी कर दूंगा और अपनी व्यथा से नए प्यार का निर्माण करूंगा।
Father and son, we both must live on the same globe and the same land. He speaks, I cannot understand myself why anger grows from grief. We each put out an empty hand, longing for something to forgive. वह कहता है कि हम दोनों पिता और पुत्र एक दुनिया में, हम दोनों पिता और पुत्र को एक दुनिया में रहना है, एक ही धरती पर रहना है। मैं अपने आप को नहीं समझ सका, समझ सकता। मेरे दुख से क्रोध क्यों पैदा होता है? हम दोनों दूसरे को क्षमा करने की इच्छा से खाली हाथ आगे बढ़ाते हैं। तो एक बार इसको फिर से शुरू से स्टार्ट करते हैं। I do not understand this child, though we have lived together now in the same house for years. I know nothing of him, so try to build up a relationship from how he was when small, yet have I killed. यद्यपि हम दोनों एक ही घर में सालों से इकट्ठे रह रहे हैं, मैं इस बच्चे को नहीं समझ सका। लेखक कह रहे हैं यद्यपि हम इस घर में सालों से इकट्ठे रह रहे हैं, फिर भी मैं इस बच्चे को नहीं समझ सका। मैं उसके बारे में कुछ नहीं जानता, इसलिए मैं उसके साथ अपना संबंध उसी आधार पर बनाने की कोशिश करूँगा जैसा कि वह तब था जब वह छोटा था। The seed I spent or sown it were the land is his and none of mine. We speak like strangers, there is no sign of understanding in the air. This child is built to my design, yet what he loves I cannot share. क्या मेरा बीज, अर्थात जो उसको शिक्षा दीक्षा दी गई है पिता के द्वारा अपने बेटे को, क्या वो सब बेकार गई? ये पृथ्वी उसकी थी, मेरी नहीं। हम दोनों अनजाने लोगों की तरह बातें करते हैं। हम दोनों के बीच कोई मेल मिलाप की बातचीत नहीं है, कोई वार्तालाप नहीं है। इस बच्चे को मैंने अपने ढंग से पाला, परंतु जो चीज़ें उसे अच्छी लगती हैं वे मुझे अच्छी नहीं लगती। Silence surrounds us. I would have him prodigal returning to his father's house, the home he knew, rather than see him make and move his world. I would forgive him too, shaping from sorrow a new love. हम खामोशी में घिरे हैं। मैं चाहता हूँ कि वह एक अपव्ययी पुत्र की भांति घर लौट आए, उस घर में जैसे उसे पता है, ना कि अपने ढंग से अपनी दुनिया में रहे। मैं उसे माफ़ भी कर दूँगा और अपनी व्यथा में से नए प्यार का निर्माण करूँगा।
Father and son, we both must live on the same globe and the same land. He speaks, I cannot understand myself why anger grows from grief. We each put out an empty hand, longing for something to forgive. वह कहता है हम दोनों पिता और बेटे को एक दुनिया में रहना है, एक ही धरती पर रहना है। मैं स्वयं को नहीं समझ सकता मेरे दुख से गुस्सा पैदा क्यों होता है, क्रोध क्यों पैदा होता है। हम दोनों दूसरे को क्षमा करने की इच्छा से खाली हाथ आगे बढ़ाते हैं। तो फ्रेंड्स, स्टूडेंट्स, आज हमने ये पोएम जो है पढ़ ली है। अगर आपको ये हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारा चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर भी करें और उसके बाकी बचे हुए चैप्टर भी हम बहुत जल्दी ही कंप्लीट कर लेंगे। हमारा वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।